हेलो एबरीवर आयम आलो कुद्पल असिस्टिंट प्रफेसर एड डिपार्ट्मेंट अफ कॉमर्स इंडेली कॉले जगर्नाथपूर कुल्हान इंवर्सिटी छारखन्ट आज मैं जो सब्जेक्ट डिसकस करने वाला हूं वो है और इटिंग और कॉल्पेट गवर्नेंस जो कि बिखुम समेश्टर थर्ड में एक कोर पीपर है ठीक है तो इस सब्जेक्ट में मैंने कल डिसकस किया था इंट्ड़क्शन ओफ ऑडिटिंग आज मुझे आज जो मैं डि आज का टॉपिक मेरा क्या है तो अब्जेक्टिव ऑफ ऑडिटिंग चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हम लोग ऑडिटिंग के वारे पढ़े थे कि एक इंडिपेंडेंडेंट परसं द्वारा जो उस जोब के लिए कोलिफाइड हो बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑफ वाव यह हम लोग ऑडिटिंग के वारे में पढ़े थे मिनिंग्स ऑडिटिंग पढ़े थे आप पढ़ते कि यह और देश सिख्या है और जैक्तिव क्या है क्यों करते हैं तो सबसे पहले दो टाइप आप आटा गिया है एक औजेक्टिव है प्राइपटिव और एक सेकेंडरी सबसे पहले आते हैं तो पांच आप्जेक्टिव लिखिए और सेकंडरी अब्जेक्टिव लिखिए हैं तो एक एक करके हम लोग डिसकस करते हैं सबसे पहले आते हैं प्राइमरी अब्जेक्टिव पे तो फॉस्ट पॉइंट कहता है खुर सकता है इसमें कुछ क्लियर नहीं हो तो मैं बोलते जाता हूं इससे अब समझ लिजएगा सबसे पहले क्या है आप तो फस्क्राइब कहता है एक्जमीन दस्टिस्टम ऑफ इंटर्नल चेक तो कहता है कि आप अडिटिंग में और टीडर को सिश्टम ऑफ इंटर्नल चेक को इग्जामीन करना चाहि तो सबसे पहले system of internal check क्या उसके बाद जामिन करेंगे तो आते हैं इंटर्नल चेक हम लोग कहते हैं कि प्रतिक company में बहुत सारे employee होते हैं हर एक department के अलग अलग employee अलग department के अलग employee पर्चेश देपाइचमेंट के लिए पर अलग से लुप्लॉय न 13 दिपार्टमेंट के लिए अलेक्स से एंपॉय है तो अधर लुक्वर्स एं से तो जो दूसरे दिपार्टमेंट के इंप्लॉय झाता है तो वह Ching ने वह गल्तियां डिटैक्ट हो जाती है तो एक्जामिन सिस्टम ने ही कहता है कि जो जो है कि एक की गल्तियां आ और डूसरे द्वावरा पकरना तो इंटर्नल चैट में क्या है कि प्रोपर तरीके से कुछ टरिके में इंटर्नल कंट्रोल है क्या नहीं? इंटर्नल छीप है क्या नहीं? वें कृत कहका? इसको फिजामीन करता है कि और इंटर्नल चेख है क्या नहीं थेख हैं? धूसरे में आते हम लोग दूसरा point बोलता है, second point है मेरा, checking arithmetical accuracy of books of account and verifying it, अब सबसे पहले ये क्या देखेगा, कि सबसे पहले देखेगा, इसका arithmetical accuracy देखेगा, अब जितना भी accounts maintain किया गया है, जो भी balance amount है सबका, वो सही स record किया गया है कि नहीं, उसका totaling सही है क्या नहीं, अरिफ्मेटिकल लिक्रिमत उसका totaling सही है क्या नहीं, record किया गया है क्या नहीं, जब यह हो जाता है, उसके पर इसको verify करता है, क्यों जो भी purchase का amount, जो भी purchase book में record किया जाता है, उसका वो invoice से match करता है, कि वो उससे match हो रहा है क्या नहीं, तो ही हो स्री है, इसलिए पहले accuracy करता है और उसको verify भी करता है, क्या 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 करता है, कि verify the authenticity and validity of transactions, इसका मतलब क्या, वो verify करता है, कोई transaction valid है क्या नहीं, authentic है क्या नहीं, कहने का क्या मतलब है, valid ऐसा नहीं कि कोई transaction या कोई transaction हुआ ही नहीं हो, उसको तो कर दिया गया हो, या फिर कोई गलत transaction को तो कर दिया हो, इसलिए एक एक उसको proof के साथ, एक एक transaction को match करता है, और उसको verify करता है, उसके authenticity and validity को verify करता है, ठीक है, next point आते, checking the proper and distinction of capital and revenue of transaction, और transaction दो type के हो सकते हैं, क्या कुछ capital nature के होते हैं, और कुछ revenue nature के होते हैं, अब auditor का क्या है, वो proper check करता है, कि capital nature के transaction है, वो capital में, receipt year capital expenditure में record किया हो, और जो revenue nature के transaction है, वो revenue receipt year revenue expenditure में record किया गया हो, ठीक है, next point में आते, confirming existence and value of assets and liabilities, इसमें क्या कहता है, कि assets and liabilities का जो existing value है, उसको confirm करता है, कि वो सही से record है क्या नहीं है, अपना existing value पो assets and liabilities record है क्या नहीं है, उसको वो confirm करता है, यह था हमारा पूरा का पूरा primary objective, ठीक है, उम्में जब तक कापलों को यहां तक समझ में आ गया होगा, हम लोग आगे बढ़ते है, secondary objective, या फिर subsidiary objective, ठीक है, आगे आपने सबसे पहला इसमें है, कि first point क्याता है, कि detection and prevention of error, ठीक है, यह एक ऐसा mistake है, यह clerkial mistake है, जो कि यह जान भूज कर नहीं किया जाता है, मतलब कि, without having vested interest, जान भूज के नहीं किया जाता है, यह accountant के carelessness के कारण हो सकता है, उसके negligence के कारण हो सकता है, या फिर उसके lack of knowledge के कारण हो सकता है, तो इस type के गलसियां, इस type के mistake को क्या कहते हैं, इर्र कहते हैं, अब इर्र को जो आप, अब इर्र हो गया, इर्र में भी चार टाइप की इर्र होते हैं, तो क्या क्या होते हैं, एर्र जैसे, क्या है, तो first है, error of, commission, error of commission, error of principle, and compensating error, ठेक है, error यह, चार टाइप की error हम लोग देखते हैं, first क्या कहता है, error of omission, omission मतलब क्या, छूट दी जाना, omit हो जाना, ठेक है, error में omission में भी दो टाइप की error होते हैं, एक partial error होते हैं, एक complete, एक partial omission होते हैं, एक complete omission होते हैं, partial omission में क्या, कि जैसे एक इसको example की थ्रू समयते हैं, मालगे चलिए, कोई एसा transaction, जो एक book में तो record हुआ, लेकिन दूसरे book में record नहीं हुआ, example के तोर पे, यदि हम कोई भी goods purchase करते हैं cash में, तो हम purchase book में तो entry कर देते हैं, लेकिन cash book में entry नहीं करते हैं, या फिर cash account में entry नहीं करते हैं, तो इस time कोई error from partial omission बोलते हैं, complete omission मतलब के ऐसा transaction जो ना तो दोनों कहीं, दोनों book में कहीं record नहीं हुआ है, अब जैसे कि purchase कोई भी की तो purchase ना तो purchase book में record हुआ, ना ख्यास या ना फिर credit account में record हुआ, तो उस time के error कोई लोग complete omission कहाते हैं, ठीक है, अब आते हैं error of commission, error of commission में होता है कि गलतियां इस तरह की है error of commission, जो यह clerkial एक तरह को बोलते हैं कि कि जैसे कि यहां पर कोई चीज गलति मतलब गलत record हो जाना, या तो फिर दूसरे account में record हो जाना, या फिर totally में mistake हो जाना, तो इस time के error को हम error of commission कहते हैं, इसमें भी तीन time के error of commission होते हैं, एक होते है, error of costing, error of costing, error of recording and error of posting, अब आते हैं क्या है, तो costing, जब हम कोई भी account को totaling करते हैं, तो totaling में जो भी mistake हो जाता है, जो भी गलतियां हो जाती है, उस तरह के error को हम costing error होते हैं, अब error of posting में क्या है, कि error of posting, जिसमें हम गलत जग, गलत account में post कर रहते हैं, एक जापल, जैसे कि मांने के चलिए कोई भी purchase को, और उसको हम record कर दे रहे हैं sales book में, गलत posting है, तो इस time को error को क्या बोलेंगी, posting, error of posting, और error of recording, इसमें क्या होता है, गलत amount record कर देते हैं, जैसे कोई भी गुर्सा, यदि 340 में purchase करते हैं, और उसको record पर्चेश कर देते हैं, तो इस तरह को कहते है, error of recording, तो यह जो है हमारा, error of commission का thing time है, अब आते है, error of principle, error of principle क्या कहता है, error of principle कहता है, कि ऐसा transaction जो record किया जाता है, जहां पर principle of accounting को ignore किया जाता है, उसको violate कर दिया जाता है, उसको ध्यान में नहीं रखके हम बना देते हैं, तो इस type के error को हम error of principle कहते हैं, एक जांपल से इसको समझते हैं, क्यासे, जैसे कि, अब है कि एक record बाज जैसे हम goods purchase किया, तो ऑफिस यूज के लिए, अब उसको record कर दे रहे, purchase book में, अब हो क्या office यूज के लिए जब purchase कर रहे, जबकि वह हम पर्षी जूख में record कर दे, यह गलती है, या फिर ऐसा तांदेक्सन, जो capital nature का हो, उसको revenue में record कर दे रहे हैं, जैसे revenue nature का हो, उसको capital में record कर दे रहे हैं, तो इस type के error को हम error principle करेंगे, अब आते हैं, compensating error, तो compensating error क्या है, तो ऐसा दो error, जो एक दूसरे को compensate कर दे, और error कहीं पता ही नहीं चले, और यह trial balance में कोई effect ही नहीं करता है, तो इस type के error को हम compensating error करेंगे, में compensating error में क्या हो सकता है, जैसे कि purchase है, 40,000 का कोई भी goods purchase किये, और sales भी किये 40,000 का, और दोनों का दोनों हम record करना भूल गए, तो इस तरह क्या होगा, purchase में 40,000 record नहीं हुआ, sales में 40,000 record नहीं हुआ, तो यह क्या, तो यह क्या हुआ, तो यह क्या हुआ, तो अब यह जो पूरे की सारे के सारे error है, auditor का क्या है, तो इस तरह के error को detect करता है, और उसको prevent करने का तरीका बताता है, ठीक है, आगे हम लोग आते हैं, detection and prevention of fraud, ठीक है, अभी error पढ़े, अब आते हैं frauds में, frauds क्या है, frauds ऐसा mistake है, ऐसे गलती है, जो जान भूझ कर किया जाता है, और यह top level management directed होता है, जैसे कि कोई भी ऐसे गलती, ऐसे ऐसा गलती जो जान भूझ कर किया जा रहा हो, और यह कोई lower level का employee नहीं कर सकता है, यह total का total top level management directed होता है, उसी के direction से वो उपर से ही होते वे आता है, और लाट तक गलती हैं ही होते जाती है, तो इस तरह की गलती हैं को हम क्या कहते हैं, तो fraud करते हैं, अब auditor का क्या काम है आप पे, तो इस तरह की जितने भी सारे fraud हैं, उसको detect करना, और उस तरह के fraud से company को, उस देख हैं, अब आते हैं, अंदर and overvaluation of stock, यह secondary objective है, अंदर and overvaluation क्या कहता है, अंदर मतलब खंसो करना, overvaluation मतलब जाता सो करना, अब stock क्या कहता है, कि stock जब maintain करते हैं, कहो सकता है, company अपनी फाइदे के लिए कभी stock को undervaluation सो कर देती है, कभी फाइदे के लिए तो कर देती है, तो auditor का काम है, कि इस तरह के जो गलतियां है, अंदर रेलेशन, overvaluation of stock कहीं भी हो रहा है, इसको यह detect करे, और इसको examine करे, चल्टिफवाई करे, ठीक है, तो यह है objective of auditing, ओके, यह पूर हम लोग क्या एक बार देख लेते हैं, क्या क्या आज हम लोग पढ़े, objective of auditing में, दो टाइक को objective हम लोग पढ़े, एक primary objective पढ़े, एक secondary objective पढ़े, primary objective में क्या है, तो हम लोग इसमें पांच पॉइंट देखें, पांच में पहला पॉइंट क्या है, जबीन दे शिश्टम आफ इंटर्नल चेक, दूसरा क्या है, चेकिंग अरिथमेटिकल 59, टेसरा क्या है, c conduc辭व वरिफ यंटरूसरीफ यह उख्यी उख्या रझाइद हम लिछ शयु का इसमें वरीपर आपॉफली आफ इंट्डूसरा किया है,स एक्टी नहिए निटिशंट हम अब्चक्टियू पढ़े ढहें, एक्ठेंक्स उखेंट आध में तूसरे बोग अंडर और विए को सकते हैं एक पोस्टिंग हो सकते हैं एक कर हाँ अब टिसक्श कर चुके हैं तो आज के लक्षर में बस इतना ही धन्दनेवाद फिर आगे हम लोग इसी तरह के और वीडियो लेकर आते हैं आज के लिए बस इतना ही धन्दनेवाद थैंक यू